हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ मनोज पंडित लेके आया हूँ हेल्फिक इनको पर एक नहीं जानकारी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि बिजनिस कई तरीके से किया जा सकता और एक नया बिजनिस हमारी जो दिल्ली वैस दिल्ली में हम लोग आजकल देखा होगा आपने शायद नहीं देखा एक कंपनी है कोकोस यह नारियल वेश्ती है और नारियल आपने देखा होगा नारियल पीते होगे आप लोग रोड के किनारे पर जब आपको कभी नारियल का देखा होगा आपने धेर वहां नारियल पीते होगे तो आपको गरम नारियल मिलता होगा यह कंपनी इनहों नया काम खूला है नारियल पानी का और काफी और विद्प्वूलर हो रहा है आज काम आए zaman को दिखाते हैं आए गार के वुआ दोस्तों यह मशीन नारियल पानी की और यह इस तारा से ताम करती है बताएंगे ताके संग्रे नारियल है में घिलिक अप करते हैं और यह सीधा नारियल पानी इसमें जाएगा और अंदर का भी दिखाएंगे आपको भी किस तरह से वर्ख करता है और यह बिल्कुल प्योर 100% प्योर नारियल पानी है बस यह मशीन जो है चील्ड करने के लिए नहीं रखी गई है कि गरम नारियल पिया नहीं जाता ग कर्मियों में यह देखो यह इसमें हम डाल चुके हैं और यह एसस की पाइप के द्वारा बना हुआ एक स्ट्रक्चर है इसका जो पाइप डली हुई है इसमें और इसमें चारों तरफ आइस क्यूब डली हुई है और यह सिर्फ थंड़ा करेगी और इसमें कोई मिलावट क इससे पानी ज्यादा हो जाता है और जूस कम मिलता है यह नारियल पानी आपको प्योर मिलेगा और बिल्कुल चीट मिलेगा देखो अब यह आप निकाल दो यह कि एक ग्लास निकाल दो कि देखो इसका प्रोसेस बहुत कि देखो इस तरह से यह इसमें ड्रिल हो जाएगा यह कि अग्याइट कि अग्याइट कि यह उस जार में नारियल पानी जा रहा है और और बिल्कुल आपको जो नारियल पानी मिलेगा बिल्कुल प्यॉर मिलेगा यह पार्कों के पास आपको मिल जाएंगे इस तरह के इनका यह कलर है और बहुत ही पॉपुलर है आजकेल जिसमा इनोंने नारियल बहुत सारे भर रखे हैं कि इतनी मिनट में ठंदा हो जाएगा यह एक दो मिनट में है अभी एक दो मिनट एसे ठंदा होने में लगेंगा वह पर आप जो होती है वह ठंदा करती है की और अं कर शॉत देखो इदर से दिखाओ देखो यह वही नारील पानी बिलकुल फ्योर बिलकुल चिल्डнд बहुत अच्छा टेस्ट है बिलकुल नेट्रल टेस्ट है इसका मैदार आपको कभी ऐसी आपको एसा कभी रिक्षा मिले तो आप रुक कर जरूर नारील पानी पीजिए और आपको बहुत मज़ाएगा थैंक यू, थैंक यू सो मच दोस्तो हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे आपको बहुत अच्छी लगे वीडियो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बैल का बटन जरूर दबाईए थैंक यू, थैंक यू सो मच